Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th के फुटप्रिंट विदाउट फीट बुक से the necklace story पढ़ेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कहानी में मटिल्डे लोइजल और उसका हस्बैंड एक फ्लैट में रह रहे होते हैं। जो लोइजल रहती है उसका जो हस्बैंड होता है वो मिनिस्ट्री ऑफ Education के ऑफिस में क्लर्क के रूप में काम कर रहा होता है। क्योंकि ये दोनों लोग लग्जरियस लाइफ नहीं जी पा रहे थे। कहने का मतलब ये है वो लोग गरीब भी नहीं थे, बस सिंपल थे। क्योंकि शादी से पहले मटिल्डा ने सपना देखा होता है कि वो रिच फैमिली में बिलोंग करेगी या रिच फैमिली में जाएगी, लेकिन वो एकदम सिंपल फैमिली में आ गई थी और वो बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड, इरिटेटेड फील करती थी। और इसके पीछे ये रीजन था कि उसके पास बड़ा सा घर नहीं था। यहाँ तक कि उसका डिजायर ज्यादा ही रहता था, जैसे कि वो चाहती थी कि उसके पास अच्छा अच्छा ड्रेसेस हो, बहुत सारी ज्वेलरीज हो, लेकिन प्रेजेंट सिचुएशन में उसके पास ये सारी चीजें नहीं है, जिसके वजह से वो बहुत दुखित है। एक दिन क्या होता है कि मटिल्डा का जो हस्बैंड होता है वो उसके लिए इनविटेशन कार्ड लाता है, जो कि उसके ऑफिस के जो ऑफिसर होते हैं उनके यहाँ का इनविटेशन रहता है और वो फैंसी पार्टी का इनविटेशन होता है। जो इनविटेशन रहता है वो बॉल पार्टी के लिए रहता है। बॉल पार्टी मतलब जहाँ पे बॉल डांस होता है। बॉल डांस वो डांस होता है जहाँ पे आप देखे होंगे कि खूब बढ़िया से कोट पैंट पहन के लड़का और मिनी स्कर्ट पहन के लड़की जो डांस करते हैं वो होता है बॉल डांस। तो उसके लिए इनविटेशन था। जो मटिल्डा का पति था वो सोचा कि ये इनविटेशन देख के उसकी पत्नी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाएगी, लेकिन उसकी जो बीवी थी वो थोड़ी भी खुश नहीं हुई। वो उस इनविटेशन को फेंक दिया और रोना स्टार्ट कर दिया। वो कंप्लेन कर रही थी उससे कि इतनी अच्छी पार्टी में जाना है और हमारे पास एक भी अच्छा सा प्यारा सा ड्रेस नहीं है, मैं क्या पहन के जाऊंगी। वो चाहती थी कि वो कुछ ऐसा कपड़ा पहने कि सबकी नजर उस पे ही रहे और किसी पे नहीं। ये चाहती थी कि जिस पार्टी में वो जा रही है वो पार्टी उसके लिए एक सक्सेसफुल पार्टी रहे। जो उसका हस्बैंड रहता है मटिल्डा का, वो उसे 400 फ्रांस देता है कि जाओ तुम अपने लिए एक प्यारा सा कपड़ा खरीद लो। क्योंकि वो पैसा वो सेव करके रखा रहता है जिससे कि वो एक राइफल खरीद सके, लेकिन वो पैसा वो अपनी बीवी को दे देता है कपड़ा खरीदने के लिए। क्या होता है कि पार्टी का समय आ जाता है और उसकी जो बीवी थी वो थोड़ी सी एंक्सियस फिर से दिखी। वो एंक्सियस इसलिए दिखी क्योंकि उसके मन के अंदर था कि उसके पास ज्वेलरी नहीं है जो वो उस ड्रेस पे वियर कर सके। फिर ये सिचुएशन भी मटिल्डा को सैड कर देता है। तो मटिल्डा का जो हस्बैंड रहता है मिस्टर लॉइजल, वो उसको सजेस्ट करता है कि तुम अपने फ्रेंड जेनी फॉरेस्टर से क्यों नहीं मांग ले रही हो, बता देना कि पार्टी है और पार्टी के बाद मैं वो necklace या वो ज्वेलरी मैं तुम्हें वापस कर दूंगी। मटिल्डा क्या करती है कि वो उसके घर पे जाती है और एक बहुत चमकीला necklace उससे मांगती है। मांग के घर पे लेके आती है, पहनती है, पहन के पार्टी में जाती है। अपने हस्बैंड के साथ मटिल्डा उस पार्टी में बहुत ज्यादा एंजॉय करती है और जो उसका मनसा रहता है कि वहां पे सबका ध्यान अपने तरफ आकर्षित करेगी वो चीज वो कर लेती है। उसके बाद क्या होता है कि जब पार्टी खत्म होता है तो सुबह का समय हो गया रहता है, दो या तीन बज रहा होता है। उस समय वो लोग घर के लिए निकलते हैं और जब घर आते हैं तो मटिल्डा बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाती है ये देख के कि उसके गले में वो necklace नहीं है। बहुत ज्यादा टेंशन और तनाव का माहौल बन जाता है। वो दोनों को लगा कि जिस कैब से वो घर आए थे शायद कैब में गिरा होगा, वो कैब में जाके सर्च करते हैं, जिस रास्ते से आए रहते हैं उस रास्ते पे वो जाके सर्च करते हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं होता है। उसके बाद क्या होता है कि वो मटिल्डा का जो हस्बैंड है वो पुलिस के पास जाता है, एडवर्टीजमेंट देता है, लेकिन किसी प्रकार का कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं आता है। वो कहता है अपनी बीवी से कि तुम अपने दोस्त के पास लेटर लिख के बोल दो कि थोड़ा सा necklace का कुछ टूट गया है और उसको रिपेयर करने के लिए उसने दिया हुआ है। और उसी समय में वो दोनों मिलके वैसा ही necklace ढूंढने का प्रयास करते हैं और फाइनली ढूंढ भी लेते हैं। जब वहां पे दुकान पे जाते हैं और पूछते हैं उस necklace का कॉस्ट, तो पता चलता है कि वो सिमिलर necklace 36,000 फ्रांस का है। क्योंकि मटिल्डे का जो हस्बैंड रहता है उसके पिता का दिया हुआ 18,000 फ्रांसेस रहता है, लेकिन उसको बाकी और पैसा बोरो करना होता है। बोरो करके वो कैसे भी उस necklace को खरीदते हैं और खरीदने के बाद क्या होता है कि जो पैसा वो लोगों से बोरो किए होते हैं, दस साल लग जाता है उधार पैसे को चुकाने में। और इस दस साल में वो लोग बहुत ड्रास्टिक लाइफ जी रहे होते हैं। जिस फ्लैट में रहते हैं उस फ्लैट से वो एक छोटे से अपार्टमेंट में चले जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि चूंकि मटिल्डा बहुत ज्यादा ख्वाहिश रखा करते थे कि हमको ये करना है, हमारे पास ये होना चाहिए, वो सब चीज उसके मन से उतर गया। वो यहाँ तक कि नौकर तक अपने घर में नहीं रखी, क्लीनिंग कुकिंग खुद से किया करती थी। और जो उसका हस्बैंड था वो ओवर टाइम वर्क करने लगा, अलग-अलग और जॉब करने लगा ताकि वो ज्यादा से ज्यादा अमाउंट कमा सके और कमाने के बाद उसे रिपे कर सके। ऐसा दिख रहा था कि मटिल्डा जो है वो एक स्ट्रॉन्ग वुमेन जैसी प्रतीत हो रही है, एक पुअर हाउस होल्ड में रहने वाली। वो बहुत ज्यादा एजेड दिखने लगी। जो निरंतर काम करते रहते हैं उनका एज भी ऐसा लगता है कि ढलना शुरू हो गया है। उसने एक दिन देखा मिस जैनी फोस्टर टहल रही होती है। वो डिसाइड करती है कि necklace का जो सच है उसको वो बताए। उसके बाद क्या होता है कि जो फोस्टर रहती है वो उसके उस रफ अपीयरेंस को देख के बहुत ज्यादा आश्चर्यचकित हो जाती है। और उसके बाद जब फोस्टर को मटिल्डा सच्चाई बताती है तो फोस्टर हंसने लगती है और कहती है कि भाई इतना तुम लोग को टेंशन लेने की क्या जरूरत थी, जो necklace तुमने हमसे लिया था वो ओरिजिनल नहीं था, वो फेक था और उसका जो कॉस्ट था वो 500 फ्रांस था, ना कि तुमने जो ओरिजिनल खरीद के लाया है उतना कॉस्ट था। तो कुल मिला के यहाँ पे मटिल्डा को ये पता चल जाता है कि जो necklace वो बोरो की थी उससे वो नकली था, असली नहीं था, लेकिन उसके एवज में वो असली खरीदने के लिए इतना मेहनत किया, इतना पैसा कमाया और फाइनली उसे ये पता चल गया कि जिंदगी जीना है तो मेहनत करके ही अपनी सारी ख्वाहिशों को पूरा करना चाहिए। और फाइनली यहाँ पे आपका ये स्टोरी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.